आपका स्वागत है मैं आपके साथ आत्म प्रियार यह आईए देखते हैं इस वक्त के मुख्य समाचार बिदर के ब्रीवस अस्पताल में कई संवर्टनाओं की और से रोजा ना किया जा रहा है खाने का वित्रण रविवार को सुर्यकान नागमार पली भी रहे मौज़ुद लोगों में खाना वित्रण किया यूपी में योगी सरकार ने फिर बढ़ा है लागडाउन 17 मैं तक लागू रहेगी पाबंदिया 36 गर में होगी शराब की होम डिलिवरी दमन सेने सरकार पर साधा निशाना राज्यों के विधान सभा चनाव नतीजों पर कल होगी कॉंग्रेस वरकिंग कमीटी की बैठक अब समाचार विस्तार से बंदी मातर्म इंटरनाशनल स्कूल न्यू जीरा वाटर लहरी डेलपर और श्री सीवन की ओर से बीदर के ब्रींस अस्पिताल में रोजाना सुबह 11 बजे से दोपर एक बज़े तक पेशन्स अटेंडर्स और गरीब लोगों में खाना तक्सीम किया जा रहा है रवीवार को सुरेकान नागमार पल्ली ने मुख्य अतिथी के तोर पर भाग लिया और लोगों को खाने के पाकिर्स तक्सीम किया इस अवसर पर सुरेकान नागमार पल्ली ने केपी न्यूस से बात कि करोना वाइरस से निबटने के लिए दिल्ली में पिछले तीन हफ़ते से जारी लोगड़ॉन एक सप्ता और आगे बढ़ा दिया गया है इसके साथी शहर में मेट्रो सेवाए भी सस्पेंड कर दी गई हैं सीम अर्विन केजरिवाल ने आज यहां घोशना की सीम अर्विन केजरिवाल ने रविवार को फ्रेस वारता करते हुए कहां की दिल्ली में लॉगड़ॉन लगाने से पॉस्टिविटी रेट 35 प्रतिशत गिर कर 23 प्रतिशत हो गया है मौत भी हो रही है तो 20 अप्रेल को मजबूरी में हमें दिल्ली में लॉगड़ाउन लगाना पड़ा था कि केस लगातार बढ़ते जा रहे थे लगातार बढ़ते जा रहे थे लॉगड़ाउन लगाने की वज़े से और भी अन्यक्विन कई कारणों के वज़े से 26 अप्रेल को आके 35% positivity rate बढ़ गया था 35% बहुत जादा होता है मतलब 100 लोगों का अगर हम टेस्ट करते थे तो 35 लोग उसमें positive निकलते थे 26 अप्रेल के बाद से चुकि lockdown लगाया था एक तरह से थोड़ी सी chain तूटनी चालू हुई थी इसकी करोना की 26 अप्रेल के बाद से धीरे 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 केसे कम होने चालू हुए और अब पिछले एक दो दिन के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ा दिया गया है राज्य के मुख्य मंत्री योगी अधितिनाथ की सरकार ने प्रदेश में करोना के बढ़ते हुए केसस को देखते हुए लोगडाउं की अवधी को 17 में तक के लिए बढ़ा दिया है पहले सोमर 10 में तक ये पाबंद्यां लाग लाने के मकसद से किया है इस बढ़ी मियात के दौरान भी आवश्यक सेवाओं को छोड़कर बाकी सभी दुकाने और प्रतिश्थान बंद रहेंगे विश्व स्वास्ति संगठन की मुख्य व्यग्यानिक डॉक्टर स्वामया स्वामी नाथन ने भारत में करोना वाइरस के कहर को लेकर चिंता जताई है उन्होंने कहा है कि देश में अचानक से करोना के विस्पोर्ट के पीछे सबसे बड़ी वज़र है इसका नया वेरियंट उनके मताबिक ये वेरियंट जादा संक्रामक और जानलिवा है उन्होंने कहा है कि इससे बचने का एक मातरूपाई वैक्सिनेशन है भारत को इसमें तेजी लाने की जरूरत है स्वामिया स्वामिनाथन ने कहा कि भारत में तबाही इस बात का संकेत है कि करोना का नया वेरियेट बहुत तेजी से फैल रहा है बता दें कि देश में शनिवार को पहली बार एक दिन में चार हजार से ज़ादा लोगों की मौत हुई जबकि पिछले चार दिनों में हर रोज करोना के चार लाग से ज़ादा नेगे सामने आ रही है बॉलिवूड अभिनेतरी रवीना टंडन ने करोना महमारी संकट के दोरान राजधानी दिल्ली के लोगों की मदद के लिए 300 ऑक्सिजन सिलंडर भेजे हैं उन्हें रूद्र फाउंडेशन द्वारा ऑक्सिजन मुंबई आन दवील मुंबई टो दिल्ली नाम दिया है उन्बई से दिल्ली तक ऑक्सिजन सिलंडर भेज कर शुरुआत की गई लवीना ने कहा है कि करोना की दूसरी लहर के बीच दिल्ली में ऑक्सिजन की कमी ने उन्हें गहरी नाराजगी की स्थिती में छोड़ दिया था इसलिए उन्होंने विक्तिकत रूसे सिलंडर भेजने का फैसला किया गाजियाबाद जिले में पिछले एक साल की अवधी में 9000 से अधिक करोना के मरीज गायब हो चुके हैं सरकारी रिकार्ड में इन मरीजों का कोई पता ठिकाना नहीं है ये मरीज करोना मुक्त हुए हैं या फिर कहीं और जाकर करोना के स्प्रेडर बन चुके हैं हाला कि स्वास्ति विभाग के अधिकारियों का अनुमान है कि ज़्यादा तर मरीज प्रवासी थे ठीक होने के बाद अपने मूल निवास चले गए इस दोरान शराब पीने वालों को समस्या ना हो इसके लिए अब राजिके सभी जिलों में शराब की होम डिलिवरी की जाएगी घर के दर्वाजे तक शराब पहुंचाने की इस सेवा के लिए आबकारी विभाग ने आदेश भी जारी कर दिये हैं इसके तहट यहां सोईदा 10 में से शुरू होगी शराब की होम डिलिवरी कराने को लेकर पूरो मुख्यमंतरी रमन सिंग ने 36 गर सरकार पर निशाना सादा है उन्हेंने ट्वीट कर कहां है करोना संकट में यहां देश की पहली सरकार है जो शराब की होम डिलिवरी करेगी आपके घर राशन, दवाई और वैक्सिन पहुंचे या नहीं लेकिन यहां शराब जरूर पहुंचाएंगे सोचिए अस्पतालों में मरीज दम तोड रहे हैं लेकिन इस सरकार को बस शराबियों की चिंता है असम के नए मुख्यमंतरी के तौर पर हेमद बिस्वाशर्मा के नाम का ऐलान कर दिया गया है बीजेपी में कल से जारी बैठकों के दौर के बाद आज हेमद बिस्वाशर्मा के नाम पर महर लगा दी गई है बता दे की सर्बानन, सोनावाल और हेमद बिस्वाशर्मा को बीजेपी आलाकमान ने मीटिंग के लिए दिल्ली बुलाया था दोनों नेताओं ने कल दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा और केंद्रे ग्रिहमंद्री अमिच शाह से मुलाकात की अब वक्त है एक छोटे से ब्रेक का कुरोना महारी का जालेवा प्रकोफ है जारी और तरफ करणा के मामले बढ़ रही है ऐसे में हमें खुद को और हमारे अपनों को कुरोना संक्रमन से बचाना है या हमारी आपकी और हम सब की जिम्मेदारी है इन हालात पर गुलजार सहब के कुछ पंक्तियां याद आ रही है बेवज़ा घर से निकलने की जरूरत क्या है मौत से आँखे मिलाने की जरूरत क्या है सबको मालुम है बाहर की हवा है कातिल यूही कातिल से उलजने की जरूरत क्या है जिन्दगी एक नेमत है उसे संभाल के रखो कब्रगाहों को सजाने की जरूरत क्या है दिल बहलाने के लिए घर में वजह है काफी यूही गलियों में भटटने की जरूरत क्या है KP News 24-7 के परिवार की और से आप सभी से विनम्र निवेदन है कि बिना कारण बाहर ना निटलिए दोगस दूरी का पालन कीजिए मास्क सेनेटाइजर का उप्योग कीजिए और सरकार द्वारा धिये गए नियमों का पालन कीजिए घर में रहिए सुरक्षित रहिए ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है आईए देखते हैं आगे के समाचा पश्चिंग बंगाल के मुखे मंतरी ममता बैनर जी ने रविवार को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को पत्र लिख कर उनसे कोविड-19 महमारी से लड़ने में इस्तमाल होने वाले उपकरण और दवाईयों पर सभी तरह के करों और सीमा शुल्क में छूट देने का अनुरोध किया है बेनर जी ने मोदी से स्वास्त बुन्यादी धाचा मजबुत करने और करोना वाले से संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए उपकरण दवाऊं तथा ऑक्सिजन की आपकूती बढ़ाने का अनुरोध भी किया है कॉंग्रेस की शीशनीती निर्धारक इकाई कॉंग्रेस कारे समीती की बैठक सुमवार को होगी जिसमें चार राज्यों और एक केंदर शासित प्रदेश के चुनाव नतीजों पर मन्थन किया जाएगा कॉंग्रेस पार्टी की अध्यश सोनिया गांधी ने शुक्रुवार को कॉंग्रेस संसदिय दल्म की बैठक में इस तरह की बैठक आयूजित करने की घोशना की थी असम और केरल में सत्ता में वापसी का प्रयास कर रही कॉंग्रेस को हार जिलनी पड़ी वहीं पश्चिम मंगाल में उसका खाता भी नहीं खुल सका पुड़ी चेरी में उसे करारी हार का सामना करना पड़ा जहां कुछ महीने पहले तक वह सत्ता में थी चमिलनाडू में उसके लिए राहत की बात रही कि द्रमुक की अगवाई वाले उसके गटबंधन को जीत मिली आई पील दो हजार इकीस के टलने के बाद ज्यादा तर देशों के खिलाड़ी अपने देश लौट चुके हैं इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद दोनों ने अपनी चुपी तोड़ी वार्नर और स्टेलर दोनों नहीं बार में खुई जड़ब से इंकार किया महामारी के खिलाफ भारत के लड़ाई में युनाइटेट किंग्डम संकट मोचक साबित हुआ है राने संबंदों को निभाते हुए यूके ने तीन ऑक्सिजन जन्रेटर एक हजार वेंटिलेटर भेजे हैं करने के लिए परियाप्त है यूगे की दोस्ती के लिए हम तहे दिल से आभारी हैं आखिर में फिर एक बार देखते हैं मुख्य समाचार विदर के व्रीवस अस्पताल में कई संवर्टनाओं की और से रोजा ना किया जा रहा है खाने का वित्रण रविवार को सुर्यकान नागमार पल्ली भी रहे मौचुद लोगों में खाना वित्रण किया यूपी में योगी सरकार ने फिर बढ़ा है लागडाउन 17 में तक लागु रहेगी पाबंदिया 36 गर में होगी शराब की होम डिलिवरी दमन सेने सरकार पर साधा निशाना राजों के विधान सभा चनाव नतीजों पर कल होगी कॉंग्रेस वरकिंग कमीटी की बैठक के पी न्यूज में फिलाल इतना ही देश प्रदेश के समाचारों के लिए देखते रहिए के पी न्यूज 24 इंटी 7 धन्यवाद